नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल डंके की चोट पे में आपका तहे दिल से स्वागत है और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे क्यूं आते हैं आसू इसके बारे में इस वीडियो को लास्ट तक देखें जब भी हमारे चोट लग जाती है या हम बहुत दुखी होते हैं तो हमारी आँखों से एक तरल पदार्थ निकलता है जिसे हम आसू कहते हैं तो आईए जानते हैं ऐसा क्यूं आँख के नीचे अश्रू नलिकाओं, lacrimal ducts इसलिए दी गई होती हैं कि यदि हमारी आँख में काई परेशानी हो या काई कचरा चला गया हो तो अश्रू नलिकाएं से यह तरल पदार्थ बाहर निकलता है और आँखों को साफ करने और कीटानू रहित रखने मदद करता ह यह मिश्रन नमक और पानी से बना होता है जब आँखें ज्यादा शुष्क हो जाती है तब भी यह तरल पदार्थ यानी की आंसु निकलते हैं और आँखों को शुष्क होने से बचाते हैं ऐसा अकसर तब होता है जब आप तेज गती से बाइक चला रहे होते हैं और हेलमे ताकि उन्हें भी यह जानकारी मिल सके अपना सुझाव हमें कमेंट करके बताएं नए है तो हमारे चैनल दंके की चोटपे को सब्सक्राइब करना न भूले